गुट मॉर्निक माइडियर इस्ट्रेंट्स अज यह सद्धेड वी कम्प्लीट यूर चैप्टर और यूर एक्सराइज 29 कल हमने आपकी 29 एक्सराइज को कम्प्लीट कर लिया था एंड टूडे वी स्टार्ट यूर एक्सराइज 30 यानि आज हम आपकी एक्सराइज 30 सोल गरे देखो एक्सराइज 29 में तो हमें क्या करना था कि हम कम्प्लीट ली डिवाइड जैसे 36 दे रखा था इसमें 3 का हमने डिवाइड किया तो 3 बंजा 3 ठीक है फिर 6 लिख लिए 3 टूजा 6 अब भी देखो पहले तो हमारा कंप्लीट कंप्लीट डिवाइड जा रहा था इस एक क्योंस मैंने यहां आपके 21 क्योशं सोल कर रहे हैं तो नेक्स वीडियो में आपके बाकि के क्योशन करऊंगी आज की लिए आपका इतना ही हूमवर्क रहेगा ठीक है तो इसके कुछ कुशंस मैं सोल कर वादेती हूं बाकि आप खुद करना और किसी बच्चे को अगर नही तो आप PDF में वहां से solution देख लेना इनका ठीक है तो चलिए हम हमारा ये chapter start करते है exercise start करते है ठीक है तो आपका जैसे इसमें first question दे रखा है 57 इसमें divide करना है किसका जी का वही question बताना है तो question में निकल बताया था वैसे ही आपको find out कर लेना है ठीक है ची अभी देखो यहां आपका इसमें divide करना है क्या दे रखा है 5 आपको यह पता है कि 3 की table में 5 तो कहीं आता नहीं है देखो 3 बंजा 3, 3 टू सा 6, 3 टू सा 9 देखो 5 कहीं आया नहीं आ रहा अगर last end तक जाओगी कहीं पे भी 5 नहीं आता है तो इसका मतलब आपको क्या करना है कि जो इसमें 5 में आप divide करोगे न यह आपका क्या होना चाहिए यनि 3 की table बोलो तो 3 या तो complete से ला जाए इसमें जिससे 6 अगर होता अपने पास तो 3 टूजा 6 कर देते हैं आपन complete जला जाता ठीक है तो या तो आपके पास complete होना चाहिए अगर complete नहीं है तो या तो इससे कम आना चाहिए ठीक है यनि आपको इतने बार table बोलनी है कि इससे कम हाए तो देखो 3 बंजा 3 और 3 टूजा 6 तो 6 तो इससे ज़्यादा है तो इसका मतलब हम 2 टाइमस ना बोलकर कितने टाइम बोलेंगे 1 टाइम तो 3 बंजा 3 तो यहां 3 आ गया अब 5 में से हम देखो subtract करते भी जाते हैं तो 5 में से 3 subtract किया तो हमारे पास कितना बचा 2 बचा अब यह 2 है और यहां किसका भाग दे रहे हैं हम 3 का तो आपको पता है 2 छोटा नंबर है और 3 बड़ा नंबर है तो भाग तो हमारा जाएगा नहीं 3 4 जा 12 3 5 जा 15 3 6 जा 18 और 3 7 जा 21 और 3 8 जा 24 और 3 9 जा 27 कितने टाइम गया 9 टाइम और 27 तो 7 में से 7 गया तो 0 और 2 में से 2 गया तो 0 हमारा भाग complete हो गया divide complete हो गया इसने आपको क्या पुचाई क्योशेंट तो क्योशेंट आपका क्या है 19 ठीक है तो इस तरहिके से आपको क्या करने फिचेंट करने जिस से next रखे है समय 60 60 में divided करना हमें 4 का तो अम देखो 5 में divide करेंगे तो आपको वही करना है कि या तो आपकेपास 4 की table में 6 आ जाई कहिं पे ठीक है और अगर six time six नहीं आ रहे है तो आपको क्या करना है इससे कम भाग देना है तो four बंजा four four two is a eight four three is a twelve देखो यहां six है four बंजा four four two is a eight eight है eight आपका क्या है इससे ज़्यादा हो गया तो हम two times ना दे करगे कितने time देंगे one time divide करेंगे तो four बंजा four और six में से four गए तो two अब आपको पता है यहां four है यहां two है तो यह two छोटा है तो two में तो कभी भाग नहीं जाएगा इसका मतलब हम क्या करेंगे हमारा next number का है zero इसको हम कहां ले आएंगे नीचे अब हमारे पास क्या हो गया twenty हो गया अब हमें four की टेबल बोलनी है four one जा four four two जा eight four three is a twelve four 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 sixteen और four five is a twenty कितने times जा रहा है five times तो यहां आगया twenty और zero में से zero two में से two गया तो zero यहां हमारा question कितना है 15 तो आपको क्या करना है इसमें कि अगर आपके पास complete divide नहीं हो रहा है तो उस number से हमें कम time तक क्या बोलना है आपकी टेबल बोलनी है चीक है जिससे आपता है question number four देख लिखते है 68 इसमें किसका divide करना है four का तो आप देखो यहां भी six है तो आपको पता है four की table में six तो आता नहीं है कभी ठीक है तो four one जा four four two जा eight eight जादा गया कितने times जा रहा है one times जा रहा है तो one times जा रहा है तो हम यहां four लिखेंगे और six में से four गया तो कितना बचा two आप हमारे पास क्या हो गया 28 तो आप four की table बोलो four one जा four four two जा eight four three जा 12 four four जा 16 four five जा 20 four six जा 24 और four seven जा 28 तो कितने times गया seven times यहां आ गया twenty eight zero इसका मतलब आपका question कितना हुआ 17 तो इस तरीके से आपको क्या करना है divide करना है तो यह two numbers वाले I think आपको समझ में आ गया होंगे अब हम आपके three numbers की बात करते कि three numbers की questions हम किस तरीके से करेंगे ठीक हैं तो completely आपके two numbers की questions है अब question number 13 देखते हैं इसमें कितने numbers का दे रखा है three numbers का तो 3, 1, 4 में हमें किसका डिवाइड करना है? 2 का, तो देखो, यहां हम कहां से स्टार्ट करेंगे? 3 का, तो 2 की टेबल में आपको पता है, 3 तो कहीं नहीं आता है, 2 बंजा 2, 2 डूजा 4, और 2, 3 जा 6, देखो, यहां 4 आ गया, और यहां हमारे पास 3 है, तो 4 तो आपका है, तो 2 में तो हम, 1 में तो हम डिवाइड नहीं कर सकते, 2 का, इसका मतलब हम क्या करेंगे, next हमारे पास क्या है, 1 नमबर है, तो हम 1 को नीचे ले आएंगे, अब आपके पास क्या हो गया, 11, तब 2 की टेबल बोलो, 2, 4, 3 जा 6, 2, 4 जा 8, और 2, 5 जा 10, और 2, 6 जा 12, देखो, तो 1 में से 0 गया तो 1, और 1 में से 1 गया तो 0, अब देखो, 1 है यहाँ पे और यहाँ 2 है, तो 1 में हम 2 का डिवाइड नहीं कर सकते, क्योंकि 1 चोटा नमबर है, तो हम 4 नमबर को नीचे ले आएंगे, अब 2 की टेबल बोलो, 2, 6 जा कितना हो गया, 12 और 2, 7 जा 14, तो 7 टाइ यहाँ जाएगा, 14 और 14 में से 14 गया है, तो 0, तो 157 आपका क्या हो जाएगा, क्योंकि 1 हो जाएगा, ठीक है, इसी तरीके से आपका नेक्स देखते हैं, 972 में हमें डिवाइड करना है किसका, 4 का, ठीक है, तो देखो, यहाँ 9 है, तो 4 में जा 4, 4 टू जा 8, और 4 टू जा 12 देखो, 12 आपका जादा चला गया, यानि हम कितने टाइमस देंगे, 2 तो यहाँ 2 आज आएगा, 4 टू जा 8, और 9 में से 8 गया, तो कितना बचा, 1, अब देखो, यहाँ 1 है, और यहाँ 4 है, तो छोटा नमबर है, 1, तो हम इसमें डिवाइड नहीं कर पाएगे, 4 का, तो हम क पास क्या है, 70 है, ठीक है, तो इसका मतलब हम कितने टाइमस देंगे, 4 टाइमस देंगे, तो 4 फोर जा 16, तो यहाँ गया, 16, 7 में से 6 गया तो 1, ठीक है, और 1 में से 1 गया, तो 0 आएगा, तो आपको पता है, यहाँ 1 है, और यहां 4 है, तो 1 में आप 4 का डिवाइड नहीं कर सकते क्यों कि 1 हमारा क्या है छोटा नंबर है इसका मतलब हम क्या करेंगे 2 को नीचे की और लेक आएंगे तो 2 यहां आ गया अब हमारे पास क्या हो गया 12 हो गया तो 4 की टेबल में देखो 12 कहा रहा है 4 5 4 4 8 5 4 3 2 12 कितने टाइमस जा रहा है त्री तुह यहां आद आखे गा 3 और यहां आज आता आएग। आपके पास 12 1200 में तो 20 तो अपके पास क्या आया इसका है यह का आदि division क्या आया 243 तो इस तरहीं कह से आपको क्या करने है यह divide करने है, okay next जैसे आपका equation और समझाती हूँ मैं इसमें आपका ये दे रख्या है, 920 इसमें आपको divide करना है किसका, 8 का तो देखो, 8 बन जा 8 8 टू जा 16 पहले 9 में देखे हम, तो देखो 2 times तो जादा जा रहा है, 9 हमारा चोटा है, तो कितने times देंगे हम only 1 times देंगे, तो 8 बन जा 8, तो 9 में से 8 गया तो हमारे पास क्या बचा, 1 अब आपको पता है, 1 चोटा है और 8 बढ़ा है तो हम क्या करेंगे next, हमारे पास क्या है, 2 है, तो हम 2 number ले आएंगे नीचे, अब हमारे पास क्या हो गया, 12 अब देखो, 2 times भी करते हैं तो हमारे पास क्या आता है, 16 और यहां कितना है only, 12 है, तो इसका मतलब, यहां भी कितनी बार जाएगा भी only 1 times ही, तो यहां जाएगा 8, और 12 में से अगर आप 8 सब्ट्रेक करो, किताब के पास कितना बचेगा 4, अब पता है, 4 छोटा है और 8 बड़ा है, तो हमारे पास एक number हो और 0, तो हम इसको नीचे ले आएगे अब 8 की table बोलो 8 3s are 24 8 4s are 32 8 5s are 40 कितने times जा रहा है, 5 times जा रहा है ठीक है, और जैसे आपका देख एक 21 से आगे वाले questions है वो 4 numbers में ही है तो वो मैं कल्प करूँगी, बट यह 21 मैंने यहां solution दे दिया तो एक बर मैं 21 समझा देती हूं आपको जैसे ही यह दे रखा है सौरे, मैं थोड़ा छोटा लिखती है जैसे है, 5, 6, 0, 1 में हमें डिवाइड करना है किसका? 3 का तो हम किस में डिवाइड करेंगे पहले 5 में तो 3 बंजा 3, 3, 2, 6 आपको पता है, 2 times जादा जार है 5 हमारा छोटा है, तो हम कितने times देंगे only? 1 time देंगे, तो 3 बंजा 3 5 में से 3 का है, तो 2 आपको पता है, 2 छोटा है, और 3 बड़ा है तो इसका मतलब हम next number लेकिएंगे नीचे तो हो गया, 26 अब table बोलो, 3, 3s are 9 3, 4s are 12, 3, 5s are 15 और 3, 6s are 18 3, 7s are 21 और 3, 8s are 24 और 3, 9s are 27 देखो, 9 times तो 27 जादा गया तो कितने बार बोलेंगे हम? 8 times, तो यह आगया 24, तो 26 में से 4 गया, तो 2 आगया, आपको पता है, 3 बड़ा है और 2 हमारा छोटा है, तो हम next number हमारे पास किया 0, तो 0 को नीचे लिएंगे, अब देखो, 20 कहीं इसमें आ रहा है, नहीं आ रहा, बट यहां 21 है, तो 21 तो हमारा बड़ा हो गया इसका मतलब हम छोटा लेंगे और छोटा यानि 3, 6 जा कितना हो गया? 18, ठीक है, 20 में से 18 है, सब्ट्रेक किया, तो हमारे पास 2 बचा, अब आपको पता है, कि 2 छोटा है तो हम next number लेंगे नीचे 21, और 21 यहां आ रहा है 21 तक तो आपका solution दे दिया है, कल 35 fusion है, तो बाके के questions हम कल की वीडियो में करेंगे, ठीक है तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही और इसका PDF भी मैं साथ में डालने माली हूँ, तो जिन बचों को किसी भी add होगी, डिवीजर में अगर problem आए, तो वो PDF के थूँ अपने questions का solution देख सकता है तो कल की वीडियो में हम आपके बाके questions solve करेंगे तब तक के लिए, bye bye, take care